Hello guys welcome back to my YouTube channel I hope you all are doing great और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो आज मैं ब्लॉग की शुरुआत रूम से ही कर रही हूँ। फ़िलहाल मैं कॉलेज को जा रही हूँ। तो फिर आज चलते हैं, बाकी आपको कॉलेज का टूर दे देते हैं छोटा सा। तो गाइज़ मैं अकेले ही कॉलेज जा रही थी। फिर सोचा मैं कहा चलो वीडियो ही बना लेते हैं थोड़ी सी। बाकी वो जो आपको पार दिख रहा है वो मेरा कॉलेज है, मुझे वहाँ जाना है, जो कि मेरे लिए बहुत ही दूर है मतलब। बाकी ये इसका फ्रंट गेट है और एक इसका दूसरा भी गेट है दूसरी साइड से। तो जो दूसरी साइड से आता है बच्चे वो उस गेट से आता है, जो हम आते हैं इस साइड से हम इस गेट से आता है। बाकी यहाँ से अंदर एंट्री है। बाकी बच्चे वापस आ रहे थे कॉलेज से, क्योंकि मैं गई थी बारह बजे तक कॉलेज, क्योंकि मेरे को असाइनमेंट जमा करानी थी। बस फिर मैं कॉलेज गई और बच्चे तो तब तक क्लास लगा के वापस भी जा रहे थे अपने अपने घर को। बाकी इसके बाद ये मोड़ है, फिर बस मैं कॉलेज एंटर करने वाली हूँ। तो ये रहा, तो ये कॉलेज के फ्रंट साइड का गेट है, मतलब यहीं से ही हम अंदर एंटर करते हैं। बाकी थोड़ा अरे परे का व्यू, और ये है ग्राउंड, मतलब यहाँ कबड्डी वॉलीबॉल वगैरह खेलते हैं बच्चे। फिर उसके बाद ये अंदर, जब अंदर एंटर होता है, बाकी जो आपको सामने दिख रहा है ये कैंपस है। बाकी फ़िलहाल तो मैं ऊपर जा रही थी लाइब्रेरी, तो ये लाइब्रेरी की सीढ़ियाँ, फिर मैं ऊपर जा रही थी, मैंने वहीं थोड़ी देर काम किया। फिर बाकी यहाँ आप देख ही सकते हो बच्चे बाहर बैठे हुए हैं, मतलब रीडिंग रूम तो एक अलग से है, वहाँ कोई शोर नहीं होता। बाकी यहाँ तो बच्चे अपना एंजॉय कर रहे होते हैं जो भी कुछ करना है। बाकी ये रीडिंग रूम है जिसकी मैं बात करी थी, तो यहाँ बच्चे अपनी पढ़ाई कर सकते हैं आराम से, कोई शोर नहीं होता, बिल्कुल रिलैक्स होके बच्चा अपना पढ़ सकता है। अगर किसी को घर में टाइम नहीं लगता है, पर मैक्सिमम बच्चे पढ़ते हैं यहाँ बैठ के। बाकी ये लाइब्रेरी के साथ ही छोटी छोटी जगह है, मतलब यहाँ बच्चे बैठ के अपना होमवर्क भी करते हैं और बाकी न्यूज़पेपर वगैरह की रीडिंग करते हैं। बाकी आपको मैं कैंपस दिखा दूँ तो जो लेफ़्ट साइड है वो साइंस ब्लॉक है, मतलब यहाँ सारे साइंस स्टूडेंट का है और टीचर्स का स्टाफ है। बाकी जो आपको बीच में जगह दिख रही है एक छोटी सी, वो कैंटीन है, और जो इस साइड को है राइट साइड को, ये आर्ट्स ब्लॉक है। बाकी लाइब्रेरी में काम करने के बाद हमारी फ्रेंड आ गई थी, तो फिर हम चले गए नीचे क्योंकि हमको असाइनमेंट जमा करानी थी और इसको तो अपनी दीदी की भी करानी थी, तो ये आ गई थी, फिर हम चले। बाकी फिर हमने मस्तियाँ अपनी स्टार्ट कर दी, आप आगे देख ही सकते हो।
ये कैंपस के सामने नाच रही थी। मतलब ये कह रही थी कि जल्दी जल्दी आओ, हम आराम से जा रहे थे। फिर ये जा रही थी अपनी असाइनमेंट जमा कराने दीदी मतलब अपनी दीदी की। तो फिर उसमें कुछ इशू पड़ गया था, फिर हमको नीचे जाना पड़ा सड़क के पास, वहाँ फ़ोटो स्टेट की शॉप है। मतलब वहाँ एक साइबर कैफ़े है तो हम वहाँ के लिए जा रहे थे। बाकी ये दोनों आपस में <laughs> एक दूसरे को छेड़ रहे थे। अपने अपने बालों की तारीफ़ कर रही थी कि मेरे ज़्यादा अच्छा है, मेरे ज़्यादा अच्छा है। बाकी मैं पीछे पीछे से शूट करती जा रही थी, जैसी जैसी ये हरकतें कर रहे थे, इतनी तो मैं कैप्चर नहीं कर पाई, क्योंकि ये जैसे ही कुछ हरकतें करते और मैं कैमरा ऑन करती तो ये चुप हो जाती और ये कैमरे के सामने कुछ भी नहीं बोलती। एक तो कैमरे के सामने इतनी शर्माती है मतलब कि हाथ लगा देती है फेस पे कि नहीं बस मेरी मत बनाना। बाकी ये साक्षी जी हमारे मटक मटक के चल रहे थे। <laughs> फिर मैं इसको कैप्चर कर रही थी। फिर कह रही थी कि जल्दी आ जाओ, तब तक इसको कॉल आ गई। बाकी इसका फ़ोन ख़राब हो गया था तो बाकी आप आगे सुन ही सकते हो मैं क्या बोल रही थी।
जब आपका फ़ोन इतना हैंग हो रहा है तो इसके लिए आपके पास एक ऑप्शन है कि लो और यहाँ नीचे दिख रहा है फर्श। दे मार पटक के।
प्लीज़ नया तू दिला दिया ना मेरे को।
हाँ यूट्यूब सैलरी आएगी ना पक्का।
प्लीज़ गाइस इसके ब्लॉग्स देखें लाइक और कमेंट करें ताकि ये मेरे को नया फ़ोन दिलाए।
सीरियसली बताऊँ मेरे तक नहीं आ रही आवाज़ बाकियों तक।
गाइस इसका ब्लॉग देखें लाइक शेयर कमेंट करें ताकि ये मुझे नया फ़ोन दिलाए।
ओके डन
बाकी ये सेकंड गेट है जिसकी मैं बात कर रही थी तो यहाँ बच्चे बस का वेट कर रहे होते हैं और यहीं से बस लेते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ बच्चों की कितनी ज़्यादा भीड़ है। तो बाकी उसके बाद हम कैफ़े चले गए थे तो हम अपना काम करा रहे थे, ये जो काम था वो करा रही थी अपना। बाकी मैं इसके छोटे छोटे शॉर्ट ले रही थी। फिर उसके बाद मेरी फ्रेंड के पास मेरा फ़ोन गया और वो भी फिर मेरी और साक्षी की क्लिप ले रही थी।
गाइस कॉलेज पूरा खाली है। अच्छी बनी वीडियो ये भी। <laughs> तो कॉलेज पूरा खाली हो चुका है और हम जा रहे हैं कैंटीन क्योंकि मैडम को लग रही है भूख।
हो सकता है।
हाँ हाँ तो फिर चलता है।
ही ही
बाकी जैसे ही हम अंदर कैंटीन में गए मतलब हम हमेशा समोसे खाते हैं और आज समोसे नहीं थे, इतना बुरा लगा। मतलब बहुत ज़्यादा मन था समोसे खाने का, एक तो काफ़ी टाइम बाद आए थे कॉलेज भी। फिर हमको और कुछ नहीं मिला तो हमने ब्रेड स्लाइस ली, फिर वो खाई। बाकी हमने फ्रूटी ले ली थी, बस तो ये हमने यही खाया आज कॉलेज में। फिर उसके बाद साक्षी कहती कि मैं तेरी क्लिप्स लेती हूँ, तू दिखा दे थोड़ा सा। तो ये हमारे कॉलेज में सरस्वती माता की मूर्ति है। ये तो होता ही है हर कॉलेज में, स्कूल में सरस्वती माता विद्या की देवी की मूर्ति तो होती ही होती है। तो ये मूर्ति बहुत सुंदर है, आप देख सकते हो। बाकी यहाँ रंगोली भी बनाई हुई है बच्चों ने, मतलब कॉलेज के स्टूडेंट।
बाकी यहाँ प्लांट्स लगे हुए थे मतलब छोटे छोटे से जो कि बहुत प्यारे प्यारे लगते हैं तो वो थे। और साइड में यहाँ जो कैंपस है वहाँ पर गार्डन्स है मतलब दो साइड है ये एक तो लेफ़्ट साइड और दूसरा राइट साइड तो ये राइट साइड का है जो कि बहुत ही सुंदर है मुझे तो बहुत प्यारा लगता है। अब इसी बात है सबको ही पसंद हो गई और ये कॉलेज का शो भी बढ़ाता है। बाकी आप लेफ़्ट साइड भी देख सकते हो जहाँ मैं जा रही हूँ।
गाइस कॉलेज बिल्कुल खाली हो चुका है। आज मैं बंदी पूछने आया था बट वो भी नहीं मिली।
अफसोस।
अफसोस अब मैं भी घर जाऊंगा। ठंड भी लग रही है।
बैठो आना बैठो।
बाय गाइस
मैं ब्लॉग को यहीं ख़त्म करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को क्या कर दे?
Like comment share and subscribe her YouTube channel.
Yes बाकी मिलता है आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।